Hi everyone, this is aayush and you are watching quality speaks. Channel पे नए हो दोस्त तो सब्सक्राइब करना। यहाँ पे से बैठ के आपको एडवाइसेस और स्ट्रेटेजी नहीं दूंगा, कुछ मटीरियलिस्टिक चीज भी दूंगा ताकि तुम लोग की रैंक परफॉर्मेंस बढ़े। ठीक है, बहुत सारे कोर्सेज लॉन्च करने हैं, बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स डालने हैं। विद इन टू वीक्स बहुत काम चल रहा है, बैक एंड में काम चल रहा है, सब कुछ नहीं बता सकता, telegram पे जो पता है। तो यहाँ पे सिर्फ बातें नहीं होंगी, काम भी होगा। तो काफी रेलिवेंट चीजें आने वाली हैं चार महीने के अंदर। ठीक है, तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग। स्टार्ट करते हैं। Okay, so how to get a decent college in four months. ठीक है, चार या साढ़े चार महीने कह सकते हो, मार्च का आधा मान के। तो क्या मिल सकता है? पॉसिबल है? पॉसिबल तो है दोस्त, but depending on your preparation. ठीक है, तो पहले अभी टाइम स्टैम्प मैंने डाल रखे हैं, जा सकते हो, बट एक एक चीज सुनते चले जाना प्लीज, थोड़ा सा तुम्हें हेल्प चाहिए कमेंट सेक्शन में। पहले एक चीज निपटाना चाहता हूं, वो स्टूडेंट्स जिनकी कोई Preparation अभी तक नहीं है, जीरो Preparation है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों में, या फिर एब्सोल्यूट बिगिनर्स है, ना फिजिक्स हुआ है ना केमिस्ट्री हुई ना बायो हुई है, चार महीने में कैसे पहुंचे अच्छे बेहतरीन कॉलेज में? आंसर है नहीं पहुंच पाओगे। सच बता रहा हूं, कमेंट सेक्शन में प्लीज आप लोग भी थोड़ी हेल्प कर देना, कह देना कि फोर मंथ्स के अंदर जो बिल्कुल जीरो है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में, क्या वो पहुंच सकता है AIIMS दिल्ली पहुंच सकता है, या फिर नॉर्मल डिसेंट गवर्नमेंट कॉलेज पहुंच सकता है? I don't think so, provided कि अगर आप कैटेगरी या फिर कुछ बेनिफिट नहीं मिल रहा है। ठीक है, मैं जनरल स्टूडेंट की बात कर रहा हूं, तो प्लीज मेरे को बताना इस चीज में, ताकि वो माइंडसेट से हटे। ठीक है, और बेस्ट चीज है अगले साल की Preparation करो, आज से प्रिपेयर करने की कोशिश करोगे, आज से प्रिपेयर करोगे अगले साल के लिए, बहुत सही, बहुत फाड़ के रख दोगे। अब ये चार महीने में पहुंचते रहोगे भाई, यूट्यूबर्स बैठे हैं तुमको चार महीने में AIIMS दिल्ली भी पहुंचा देंगे बातों से। ठीक है, याद रखना, बातों से, बातों से रिजल्ट नहीं आता। स्टार्ट करते हैं with the first type of students जो कि हैं जिनके लेस Preparation है। लेस Preparation का मतलब क्या होता है, जिनके करीब करीब एक सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया है बट दो सब्जेक्ट अभी तक बचे हुए हैं। जनरली दो सब्जेक्ट होंगे फिजिक्स और केमिस्ट्री मैक्सिमम लोगों के लिए। ठीक है, बायो जनरली लोग का हो चुका होता है। तो ऐसे लोग के लिए क्या करना है दोस्त, ठीक है, लेस Preparation है, क्या करना है? For chemistry, starting with chemistry and physics, दो सब्जेक्ट के लिए बताऊंगा। केमिस्ट्री के लिए सबसे पहली चीज स्टार्ट विद फिजिकल केमिस्ट्री। मैं आपको एक गोल्डन रूल बताने जा रहा हूं चार महीनों का, या साढ़े चार महीनों का गोल्डन रूल ये है, जो भी टफ चीजें हैं या फिर जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं बट वो हैवी हैं, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, वो अभी करना है, इजी चीजें बाद में करनी है। ये चीज जिस रूल जिसको समझ में आ गया वो छा गया। जब एक महीना बचता है, डेढ़ महीना बचता है, तब you can not afford कि आधा चैप्टर हुआ पूरे एक दिन में, तब अफोर्ड नहीं कर सकते। जब सिर्फ चालीस पचास दिन बचते हैं Preparation के लिए, तब अफोर्ड नहीं कर सकते। अब अफोर्ड कर सकते हो, अभी कुछ नया स्टार्ट कर सकते हो, कोई इंपॉर्टेंट चैप्टर स्टार्ट कर सकते हो, कोई नया कॉन्सेप्ट सीख सकते हो।
बात के लिए मत छोड़ो। इसलिए बोला हूं केमिस्ट्री में start with physical chemistry, then with organic, then with inorganic, ठीक है। फिजिकल मुझे पता है नीट का सबसे बड़ा मिथ ये है कि नीट में मैथ्स नहीं आती। कौन कहा तुमको नीट में मैथ्स नहीं आती? बट मैथ्स का सेक्शन नहीं है बस नीट में, सिर्फ मैथ्स का सेक्शन नहीं है, बट मैथ्स आती है। Your 30% of the questions will contain maths. 30% of the question समझते हो? अगर वो 30% छोड़ दोगे ना तो कभी सिलेक्शन नहीं होगा नीट में। तो ये भूल जाना कि विदाउट मैथ्स में नीट निकाल लूंगा या निकाल लूंगी, कभी नहीं होगा। मैथ्स होती है नीट के अंदर, बट सेक्शन नहीं होता। मैथ्स घुसी होती है आपकी फिजिक्स और केमिस्ट्री में, ठीक है। 30% क्वेश्चंस याद रखना, 30% मतलब समझते हो, 504 मार्क्स एट मैक्स ला सकते हो अगर इन 30% छोड़ दिया तो। ये होता है 30%, 500 से ऊपर क्रॉस नहीं कर पाओगे। खैर केमिस्ट्री आपको समझ में आई, फिजिकल केमिस्ट्री स्टार्ट करना है, उसके बाद ऑर्गेनिक, उसके बाद इनऑर्गेनिक। एग्जैक्टली कैसे पढ़ना है मैं आपको अभी बताऊंगा, वीडियोस बताऊंगा। अभी चीज समझो, फिजिक्स में क्या करना है। फिजिक्स में आपको मेरे दोस्त vectors, motion in straight line, motion in plane और work by energy. Most probably अगर आपकी फिजिक्स वीक है, आपके ये चार चैप्टर्स वीक हैं। आपको वेक्टर समझ में नहीं आता, आपको मोशन इन स्ट्रेट लाइन, काइनेमेटिक्स वाले क्वेश्चन और ये वर्क बाय एनर्जी, ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते आपसे। जिस दिन सबसे पहले इन चार चैप्टर्स पे फोकस करना है, जिस भी स्टूडेंट को ये चार चैप्टर्स आ गए उसे कभी फिजिक्स में डर नहीं लगेगा। हो सकता है वो प्रिपेयर्ड ना हो, बट वो डरेगा नहीं कभी, क्योंकि जितनी इमेजिनेशन, जितनी मैथ्स, जितनी कैलकुलेटिव चीजें लगनी होती है वो इन्हीं चार चैप्टर में लगती है, बाकी हर चैप्टर में से कम लगेगा। और तुम्हारी आदत हो चुकी होगी इन चार चैप्टर में, तुम्हें सब आसानी हो जाएगी। सबसे पहली चीज यही चार चैप्टर करने हैं। छोड़ दो तुम बिल्कुल रोटेशन, कोई दिक्कत नहीं है। फ्लूइड्स छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, तुम्हें परेशान नहीं करेंगे वो। बट ये चार चैप्टर तुम्हें परेशान करते रहेंगे। ये चार चैप्टर टेक योर टाइम ले लो भाई, तुम आप तीन हफ्ते ले लो, बट ये चार चैप्टर्स अच्छे से पढ़ो। उसके बाद फिजिक्स टफ नहीं लगेगी। मटेरियल कौन सा लगाना है, सारे मटेरियल्स को भाड़ में फेंको। एल एन हो गया, ये हो गया, सब बकवास। सबसे बेस्ट मटेरियल साढ़े चार महीने के अंदर योर नीट के questions and your NCERT, that's it. जिसने कायदे से नीट के पीवाईक्यूज लगा दिए दो से तीन बार, आपके एनसीईआरटी के बैक एक्सरसाइजेस कर ली, हो ही नहीं सकता 120 मार्क्स से कमाए, हो ही नहीं सकता। मैं I will give you the live proof when the result will come, live proof मैं दूंगा, ठीक है, जब ये हो जाएगा। लोग बोल रहे होंगे, अभी तो नहीं बता सकता क्योंकि ऑब्वियसली जिनसे, जिनको मैं मेंटोरशिप प्रोवाइड करता हूं 500 से ऊपर आ रहे हैं और वो यही कर रहे हैं जो मैं बोल रहा हूं, बट अभी आपको बिलीव नहीं होगा, जब रियल आएगा तब पता चल जाएगा। ये है पावर, कुछ जरूरत नहीं है। तो केमिस्ट्री में आपको बता दिया, वीडियो बना भी रखी है मैंने कैसे पढ़ना होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टूडेंट्स पे आते हैं जिनकी मॉडरेट Preparation. मॉडरेट Preparation का मतलब ये होता है कि आपका एक सब्जेक्ट वीक है, बाकी दो अच्छे से आगे, एक बिल्कुल ढीला ढाला पड़ा हुआ है। तो मेरे दोस्त, आप एज अ स्टूडेंट आप सबसे ज्यादा ससेप्टेबल हो, पता आप जैसे स्टूडेंट्स की मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि आप Preparation छोड़ दोगे।
जस्ट बिकॉज एक सब्जेक्ट वीक होता है, फिर लगता है यार ऑब्वियसली तुमको पता है एक सब्जेक्ट पूरा वीक है तो नीट में नहीं होता। उसी फैक्टर को लेके इंसान बाकी दो फिर डाउन कर देता है। बहुत लोग के साथ होता है, एक सब्जेक्ट अच्छा नहीं हुआ, बाकी दो Preparation छोड़ दी। मोस्ट प्रोबेबली वो फिजिक्स होता है, ठीक है, फिजिक्स भी हो सकता है, केमिस्ट्री भी हो सकता है, मोस्ट प्रोबेबली फिजिक्स होगा। मेरे दोस्त क्या कर रहे हो यार, दो सब्जेक्ट संभाल चुके हो, एक सब्जेक्ट ही तो है। और मैं सच बता रहा हूं, साढ़े चार महीने एक सब्जेक्ट के लिए इनफ है, इनफ है। एक बार कॉन्फिडेंस ला के दो, देखो अपने अंदर, ठीक है। रोटेशन मत करना फिजिक्स में, फ्लूइड मैकेनिक्स मत करना, ठीक है। मैं आपसे सबसे पहले बताऊंगा स्टार्टिंग के जो चार चैप्टर्स हैं आपका, vectors, motion in straight line, motion in plane और वर्क बाय एनर्जी, यही चार चैप्टर में पूरी जान लगा दो। जो भी दिमाग लगना होता है, जो भी मैथ्स लगनी होती है, इसी में लगती है। इसके बाद डर खत्म, इन चार चैप्टर के बाद डर खत्म। मैं आपके लिए कोर्सेज लॉन्च कर रहा हूँ, बहुत सारे कोर्सेज लॉन्च करूंगा, आप ही लोग के लिए करूंगा जो खासकर मॉडरेट वाले हैं, ताकि तुम्हें कॉन्फिडेंस आए। कौन सा मटेरियल फाइंड करना है, कौन सा बुक्स लगानी है, कौन से ये एमटीजी के लगा लें, एलएन के लगा लें, कोई फायदा नहीं है, इतना टाइम ही नहीं है। डीसी पांडे लगा रहे हैं, कोई टाइम नहीं है। सिर्फ और सिर्फ एनसी आपके नीट के पीवाईक्यू और एनसीईआरटी की बैक साइज, यही दो करना है, दैट्स इट। 120 मार्क्स पक्के लिख के ले लो, 120 मार्क्स प्लस इस पक्के मिनिमम है 120 मार्क्स, तुम बिल्कुल मैं बुद्धि भ्रष्ट हो गई तब आएंगे, वरना सिर्फ और सिर्फ नीट के पीवाई को, पीवाईक्यू को दो तीन बार कर लो और आपका एनसीईआरटी बैक साइज कर लो, दैट्स, दैट्स इट, ठीक है। मैं कोर्सेज बना रहा हूं, telegram पे आ जाना या फिर मैं यूट्यूब पे अनाउंस करूंगा, सब्सक्राइब कर देना, तो प्लीज इस चीज का ध्यान रखें। केमिस्ट्री जिनके वीक है, केमिस्ट्री में मोस्ट प्रोबेबली ऑर्गेनिक वीक होगी, स्टार्ट करो ना यार, मैं क्या इसमें क्या टिप दे दूं मैं, स्टार्ट करो केमिस्ट्री यार, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्टार्ट करो। यूट्यूब पे लेक्चर्स हैं, अनअकैडमी से पढ़ना है, फिजिक्स वाला से पढ़ना है, जिससे पढ़ना है पढ़ो। इनफैक्ट आपके बायो भी लेट से किसी वीक है, बायो में बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स हैं, स्टार्ट तो करो यार, मैं बता रहा हूं तुम्हारा हो जाएगा। अभी अभी मैं कुछ स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ, सच बता रहा हूँ, कुछ स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ, वो अभी अभी उनका मैं एग्जाम दिलवा दूं ना नीट का, नहीं निकलेगा उनसे, अभी वो इस लेवल पे उनका नहीं निकलेगा, बट मेरी गारंटी है जब रिजल्ट आएगा एक अगस्त को पेपर होगा, वो लोग गवर्नमेंट कॉलेज में जा रहे हैं, क्योंकि मुझे पता है वो चले जाएंगे। और उनकी स्टेट, उनकी स्थिति आपसे थोड़ी सी नीचे ही है। अभी देखना, मैं अभी प्रूफ, मैं फ्यूचर दिखा नहीं सकता, आने दो एक अगस्त, आने दो एक अगस्त, आई विल शो। अभी आज की डेट मार्च चल रही है, तेरह चौदह मार्च है, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, उनकी Preparation कितनी है, अभी तक ट्वेल्थ छुई तक नहीं है, तो इस चीज का ध्यान रखें यार। मॉडरेट वालों के लिए एक टिप और, प्लीज मॉक टेस्ट देना स्टार्ट कर दो यार, अपने मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करो, उन्हें एनालाइज करना स्टार्ट करो, ताकि तुम्हें फील आता रहे कि हाँ यार मेरे मार्क्स आ रहे हैं, मैं करीब करीब 400 मार्क्स आ जा रहे हैं, 450 मार्क्स आ जा रहे हैं, तो एक फील आएगा कि हाँ बस एक ही सब्जेक्ट है और मैं पहुंच जाऊंगा गवर्नमेंट कॉलेज। वो एक सब्जेक्ट बस गले की हड्डी है तुम्हारे और तुम्हारे गवर्नमेंट कॉलेज के बीच में, याद रखना वो एक सब्जेक्ट है। तो प्लीज मॉक टेस्ट देते रहना ताकि ये चीज तुम्हारे दिमाग में घुसे, बैठ के डीमोटिवेट रिवर्स में मत चला जाना कि एक चैप्टर एक सब्जेक्ट अच्छे से नहीं हुआ तो बाकी दो भी लुटा दिए, बहुत लोग करते हैं, ठीक है।
आते हैं हम लोग उन स्टूडेंट्स के जो Decent Preparation पे हैं। Decent Preparation मतलब आप अगर मॉक टेस्ट देते हो तो आपके करीब करीब 550 तक आ जाते हैं। ये Decent Preparation वाले हैं, 550 तक अगर आपके आते हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस, वेल डन, आपने अपनी जिंदगी को सीरियसली लिया है, अपनी Preparation को सीरियसली लिया है। May God bless you and I hope, पता ही है मेरे को तुम लोग जाओगे गवर्नमेंट कॉलेज में, तुम लोग जाओगे, ठीक है, टेंशन नहीं लेना, तुम लोग जाओगे। अब तुम लोग के लिए क्या एडवाइस है, सच्ची बता रहा हूं, तुम लोग के लिए कोई ऐसा जनरल एडवाइस नहीं है कि ये general advice for all the people, नहीं यार, I don't want to spoil your results. आप लोग के लिए स्पेसिफिक एडवाइस फॉलो होगी जब मैं आपको अच्छे से जान लूंगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके तीनों सब्जेक्ट्स थोड़े थोड़े तो सही हैं ही, कोई बिल्कुल वीक नहीं है, कोई बिल्कुल स्ट्रांग नहीं होगा, ऐसा भी नहीं है, थोड़े थोड़े कहीं ना कहीं गैप है, ये सब चीजें। तो मैं जब आपको जान लूंगा तब आपको बताऊंगा। मैसेज मी ऑन Instagram, फ्री में पढ़ाऊंगा, फ्री में आपको हेल्प करूंगा, या मैसेज मी ऑन Telegram, जहां जाना जाओ, चैनल सब कुछ डिस्क्रिप्शन में है, देख लेना, कमेंट सेक्शन में भी देख लेना। आप लोग के लिए स्पेसिफिक एडवाइस फॉलो होगी, जनरल एडवाइस आपके लिए लागू नहीं है, ठीक है। और जनरल एडवाइस फॉलो भी मत करने लग जाना। जो इंसान आपको जान लेगा कहाँ प्रॉब्लम है, कहाँ नहीं, कहाँ रहते हो, क्या इश्यूज हैं तुम्हारे साथ, क्या फाइनेंशियल कंडीशंस हैं, हर चीज जानने के बाद मैं आपको एडवाइस दे पाऊंगा, ठीक है। वीडियो काफी लंबी होगी, काफी टाइम बाद। I hope you like the video. Subscribe करना अगर मन है तो सब्सक्राइब कर दो, नहीं मन है तो मत करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। So that's it for the video.